Hey everyone, welcome to nitusriisonline. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सो आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हमारे चैनल में बनने वाला है पनीर का झटपट बनने वाला सब्जी, बिल्कुल restaurant style और थोड़ा सा तड़का घर का लगेगा, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होगा। ये वर्किंग वुमेन और बच्चे जो खास करके बाहर रहते हैं उनके लिए बहुत ही सरल है, बहुत ही वो आसानी से बना पाएंगे। तो सबसे पहले पनीर ले लीजिए, इसको क्यूब्स में कट कर लीजिए। साथ में मसालों में ऐड करना है प्याज, मगज, काजू और दो तीन कली लहसुन का। इसमें हम लोग कोई भी फ्राई पहले से नहीं कर रहे, सबको एक साथ लेके ग्राइंड कर लेना है। साथ में एक टमाटर भी। इनको अच्छे से ग्राइंड करके महीन पेस्ट तैयार कीजिए। अब उसके बाद एक पैन में आपको बटर मन है तो बटर ले लीजिए, घी मन है तो घी ले लीजिए और साथ में जीरा और तेज़पत्ता ऐड कर दीजिए। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे थोड़ा सा किचन किंग, कश्मीरी मिर्च। कश्मीरी मिर्च टेस्ट के अनुसार आप ले लीजिए। किचन किंग आधा से एक चम्मच है, कश्मीरी मिर्च टेस्ट के अनुसार है। और लास्ट में थोड़ा सा इसमें हमने ऐड किया है गरम मसाला। थोड़ा सा अलग टेस्ट लाना है तो आप चिकन मसाला या मटन मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हो। जब भी हम ड्राई मसाले घी, बटर या ऑयल में ऐड करते हैं तो जो गैस का फ्लेम है उसको आप एकदम स्लो पे रखें, नहीं तो ये मसाले जल सकते हैं और आपका जो वेजिटेबल का इतना खूबसूरत सा कलर आने वाला है मसालों का, वो जला जला सा ब्लैक ब्लैक सा नज़र आएगा। तो ये बिल्कुल ध्यान रखें। ड्राई मसाले जब भी एक सेकेंड छोड़ना है आपको, केवल उसका अरोमा आने लगे तो आप जल्दी से जल्दी इसमें जो आपका प्यूरी है, मसालों का जो प्यूरी बनाया था आपने, उसे ऐड कर देना। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम लोग हल्दी और टेस्ट के अनुसार नमक ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारे मसालों का कलर देखिए कितना खूबसूरत आया है, बहुत ही अच्छा कलर आ रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल के जैसा। इसमें ज़्यादा हमें बहुत मेहनत नहीं करना है, ये झटपट से सब्ज़ी बन जाता है और टेस्ट में भी हमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ता है। टेस्ट भी उतना ही अच्छा आता है जितना कि जिसमें हम लोग ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। तो ये खासकर वर्किंग वुमेन और जो लोग बाहर रहते हैं उनके पास टाइम नहीं है कुकिंग करने का और बाहर के खाना पे डिपेंड है, तो झटपट इस टाइप से आप खाना बना लीजिए, ना ही आपको समय लगेगा और ना ही मेहनत। तो होप सो गाइज आपको ये सब्ज़ी पसंद आ रहा होगा। अब यहाँ पे देख लीजिए हमारा मसाला अच्छे से लगभग लगभग फ्राई हो गया है। यहाँ मसालों को आप चाहे तो दो सेकंड के लिए ढक के रख सकते हैं स्लो फ्लेम पे, ताकि इसका जितना ऑयल है वो बाहर आ जाए। आप देख रहे होंगे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसके ऑयल आ चुके हैं। तब इसमें हम लोग इस टाइम पे ऐड करेंगे मिल्क। आप इसके जगह चाहे तो आप कोकोनट मिल्क भी ऐड कर सकते हो या फिर मलाई फेंट के। अगर ज़्यादा मखनी बनाना है तो आप मिल्क ऐड कीजिए, अगर नहीं तो इसके जगह आप नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हो। टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर देने के लिए मैंने इसमें दूध ऐड करा है और थोड़ा सा अच्छा टेस्ट लाना है तो थोड़ा सा आप, अ, कोकोनट का मिल्क यूज़ कर सकते हो।
तो इस जगह पे हमारा ग्रेवी बिल्कुल रेडी हो गया है। बस हम इसको एक से दो सेकंड के लिए थोड़ा सा बॉईल करेंगे ताकि सब्ज़ी का कलर जो है वो अच्छे से खिल के आ जाए। तो ये देखिए कलर बहुत ही अच्छा आ गया है इसका। अब इसमें हम लोग पनीर ऐड करेंगे। तो जितने भी क्यूब्स आपने काटे हैं पनीर के, धीरे धीरे करके सारे पनीर इसमें ऐड कर दीजिए। अगर आप पनीर कच्चा नहीं खाते हैं तो आप इसको बटर में फ्राई कर सकते हो हल्का सा, जिससे इसका जो टेस्ट है अलग आ जाएगा, थोड़ा सा डिफरेंट। बहुत से घरों में लोग फ्राई पनीर खाते हैं, इस तरह से पनीर नहीं खाते हैं तो वो लोग पनीर फ्राई करके इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये क्विक एंड इजी बनने वाला वेजिटेबल बहुत ही टेस्टी है, यम्मी है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। एक बार आप ज़रूर बना के देखिए। जब पनीर सारा ऐड हो जाए तब इसमें हम लोग कसूरी मेथी ऐड करेंगे ताकि एकदम restaurant dhaba style का इसका टेस्ट आए और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे हम। जब भी आप कसूरी मेथी ऐड करें तो उसको अपने दोनों हथेली पर हल्का सा मसल लीजिए ताकि इसका जो अरोमा है वो खुल के आए और सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मिक्स करने के बाद एक से दो सेकंड के लिए बॉयल आने तक स्लो फ्लेम पे रख दीजिए। तो होप सो गाइस आपको ये recipe अच्छा लगा होगा, आपने एंजॉय किया होगा। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी तो हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय माता दी। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए नीतुश्री।